मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा गांधी के नाम से जाना जाता है। उन्होंने 1990 के दशक के शुरू में दक्षिण अफ्रीका में एक भारतीय आप्रवासी के रूप में अपनी सक्रियता शुरू की और विश्व युद्ध के बाद वर्षों में महान ब्रिटेन से स्वतंत्रता हासिल करने के लिए भारत के संघर्ष में अग्रणी हस्ती बन गए। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर, गुजरात में हुआ था। उनके पिता करमचंद गांधी पोरबंदर के दीवान थे और माता पुतलीबाई अत्यधिक धार्मिक महिला थी। उन्होंने तेरह साल की उम्र में कस्तूरबा बाई से शादी कर ली। वर्ष 1888 में वह कानून का अध्ययन करने के लिए लंदन के लिए रवाना हुए। अठारह सौ इक्यानवे के मध्य में लौटने पर उन्होंने बॉम्बे में लॉ फर्म की स्थापना की, लेकिन थोड़ी सफलता मिली। वह जल्द ही कानून का अभ्यास करने के लिए दक्षिण अफ्रीका चले गए और 1915 में वापस भारत लौटने तक वहीं रहे। गांधी जी को दक्षिण अफ्रीका में भारतीय अप्रवासी होने के नाते कई भेदभाव का सामना करना पड़ा। उन्होंने वर्ष 1906 में वहां सविनय अवज्ञा के अभियान का नेतृत्व किया, जो सात वर्षों तक चला। अप्रवासियों और अन्य निवासियों द्वारा यूरोपीय लोगों के साथ होने वाले अन्याय के लिए लड़ने के लिए गांधी जी भारत में वर्ष 1915 में लौटे। उनकी पहली सार्वजनिक उपस्थिति फरवरी 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह में थी, जहां उन्होंने भारतीयों से अंग्रेजों आज़ादी के लिए लड़ने का आग्रह करने के लिए अपना भाषण दिया। उन्होंने वर्ष 1917 में चंपारण में एक अभियान चलाया, जिसमें वहां के किसानों के साथ अन्याय बढ़ रहा था। अगले साल उन्होंने खेड़ा और अहमदाबाद, गुजरात में इसी तरह के अभियान शुरू किए। 1919 में भारत में अभी भी अंग्रेजों के नियंत्रण में गांधी जी ने एक राजनीतिक पुनः जागरण किया, जब वह निर्वाचित रॉलट एक्ट ने ब्रिटिश अधिकारियों को बिना किसी मुकदमे के लोगों को गिरफ्तार करने के लिए अधिकृत किया। जवाब में गांधी जी ने शांतिपूर्ण विरोध और हड़ताल के Satyagrah अभियान का आह्वान किया। अहिंसा के रास्ते पर चलने की बात गांधी जी ने आज़ादी की लड़ाई में शामिल हर शख्स से कही थी। आइए Gandhi Jayanti के अवसर पर उनके कहे कुछ महत्वपूर्ण अहिंसावादी बातों को याद करते हैं। गांधी जी ने भगवान महावीर के रास्ते पर चलकर त्याग को अपने जीवन में सदा अपनाए रखा और सादगी भरे जीवन के साथ साथ कम से कम चीज़ों से अपना जीवन यापन किया। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हमेशा ही नई तालीम को जानने और उसे अपनाने के समर्थन में रहे। इसी बल पर आज़ादी की लड़ाई में सफलता हासिल की। शाकाहारी भोजन को गांधी जी ने अपने जीवन का एक अभिन्न अंग बना लिया था। महात्मा गांधी हर धर्म और जाति से जुड़े हुए थे। वे सभी धर्मों के प्रति विशेष आस्था रखते थे। गांधी जी ने सत्य की राह पर चलकर Satyagrah की नींव रखी। उनके जीवन में कई कठिन मोड़ आए, किंतु उन्होंने सत्य का साथ कभी नहीं छोड़ा। आपको जानकारी के लिए बता दें कि आज वर्तमान में महात्मा गांधी जी के नाम से पूरे भारत में तिरपन मुख्य मार्ग हैं। वहीं विदेशों में 48 सड़कें गांधी जी के नाम पर है।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को तुरंत Subscribe करें।